बेसन की बजाय अगर आप सूजी से ढोकला बनाएँगे तो वो भी हलवाई जैसे ही टेस्टी बनेगा। बस कुछ ट्रिक्स फॉलो करना है, जिससे कि ये भी उतना ही जालीदार और spongy बनेगा। तो ये मैंने 1 कप सूजी ली है, इसे मैं मिक्सी में डाल के पीस लूँगी। सूजी के दाने मोटा हो या बारीक, आप उसे मिक्सी में एक बार चला लेना। तो साथ में एक छोटी चम्मच चीनी डाल के इसका बिल्कुल पाउडर बना लूँगी। सूजी को इस तरह अगर पाउडर नहीं बनाएँगे तो ढोकला उतना जालीदार नहीं बनेगा। तो अभी इसमें मैं ये 1 कप दही डाल दूँगी और दही के कप को धोकर आधा कप पानी भी डाल दूँगी। मतलब जितना यहाँ पे मैंने सूजी ली है उतना ही यहाँ पे दही भी लेना है। और अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ध्यान रखना इसमें कोई गुठलियाँ ना रह जाए और पानी भी इसमें बिल्कुल हिसाब से डालना होगा। तो आप चाहे तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल के भी इस कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आधा कप से ज्यादा पानी इसमें नहीं लगेगा, जो मैंने दही के कप को धोकर डाली थी। ये देखिए, ये बिल्कुल ऐसे इडली के बैटर जैसा थिक बनेगा। और दही भी यहाँ पे बिल्कुल रूम टेम्परेचर का लेना है, ठंडा दही बिल्कुल मत लेना। तो अभी इसमें मैं डालूँगी ये एक छोटी चम्मच नमक और करीबन एक छोटी चम्मच अदरक को मैंने ग्रेट करके ली है, तो इसे भी डाल दूँगी। और डालूँगी एक बड़ी चम्मच जितना तेल। तेल की वजह से ये ढोकला बहुत मॉइस्ट बनेगा। तो यहाँ पे आप बिना फ्लेवर वाला ही तेल लेना, सरसों के तेल जैसा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला तेल इसमें डालना नहीं है। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके अभी इसे करीबन 15-20 मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। इसे आप बिल्कुल भी फेंटना मत, बस अच्छे से मिक्स कर लेना। अभी देखिए सूजी बहुत अच्छे से फूल चुका है। तो अभी इसमें मैं एक छोटी चम्मच जितना इनो यानी फ्रूट सॉल्ट डालूँगी और साथ में एक चम्मच पानी भी डाल दूँगी इसे एक्टिवेट करने के लिए। आप चाहे तो इनो के बदले आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, लेकिन तभी वो उतना ज़्यादा spongy नहीं बनेगा जितना ये इनो डालने से होगा। तो अभी इसे भी हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और इनो डालने के बाद इसे और रेस्ट बिल्कुल भी करना नहीं है। बस ये केक टिन को थोड़ा सा तेल से ब्रश कर लेंगे। इसे ढोकला बनने के बाद बहुत ही आसानी से निकल आएगा। और अब ये सारे मिक्सचर को इस टिन में डाल देंगे। तो टिन या कटोरी आप जो भी लेते हैं उसे पूरा ऊपर तक भरना नहीं है, ऊपर से आधा एक इंच खाली रखेंगे ताकि ये अच्छे से फूल सके। तो चम्मच से ऊपर को अच्छे से इवन कर देंगे और थोड़ा सा इसे टैप भी कर देंगे। इससे अगर अंदर में कोई एयर बबल्स रह जाएगा वो निकल आएगा। और अब मैं ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और काली मिर्च पाउडर को स्प्रिंकल कर दूँगी। इसे ढोकला बहुत तीखा नहीं बनेगा, लेकिन एकदम से फीका भी नहीं लगेगा। तो अब इसे मैं स्टीम कर लूंगी। तो यहाँ मैंने पानी को अच्छे से उबाल आने तक गर्म करी है और अब इसके अंदर ये स्टैंड को रखेंगे। आप ध्यान रखना ये पानी स्टैंड के ऐसे थोड़ा नीचे ही रहे, मतलब ढोकला वाली टीन को ये पानी टच ना करे। तो अब इस टीन को स्टैंड के ऊपर रख देंगे और लो मीडियम फ्लेम पर इसे करीबन 20-25 मिनट स्टीम कर लेंगे। और ये ढक्कन में जो ये होल है उसे भी हम पूरी तरह से कवर कर देंगे ताकि अंदर का स्टीम बाहर ना निकले।
ये देखिए, अभी ये कितना ज़्यादा फूल चुका है। तो ये लकड़ी के स्टिक को मैं अंदर डालूँगी और ये देखिए, ये स्टिक बिल्कुल साफ़ है। तो अगर ये स्टिक या छुरी ऐसे साफ़ ना निकले तो आप इसे चार पाँच मिनट और स्टीम कर लेना। तो अभी फ्लेम को बंद करके इसे मैं निकाल लूँगी और पूरी तरह से ठंडा कर लूँगी। और अब ये छुरी में थोड़ा सा मैं तेल लगा लूँगी और छुरी को साइड से घुमा के ढोकले को टीन से अलग कर लूँगी। ढोकला पूरी तरह से ठंडा होने से पहले अगर आप इसे निकालने जाएँगे तो वो ठीक से निकलेगा नहीं, टूट जाएगा। तो पूरा ठंडा होने के बाद ही आप इसे निकालना। तो अब मैं केक टीन को पलट के इसे निकाल लूँगी। ये देखिए, कितनी आसानी से ये निकल आया है। चाहे तो आप इसे पंखे के नीचे भी रख के ठंडा कर सकते हैं। तो अब मैं इस तड़के पैन में एक बड़ी चम्मच जितना तेल डालूँगी और तेल को एकदम हल्का सा गर्म करूँगी। और अब इसमें ये एक छोटी चम्मच जितना राई, एक छोटी चम्मच हींग, चार हरी मिर्च और एक बड़ी चम्मच सफ़ेद तिल डाल के लो फ्लेम पर इसे कुछ देर भून लूँगी। और ये हरी मिर्च को ना थोड़ा सा चील लगा के लेना, नहीं तो गरम तेल में ये फूट सकता है। और जैसे ही तिल में ऐसे थोड़ा हल्का हल्का सा कलर पकड़ने लगे तो फ्लेम को मैं बंद कर दूँगी। और कुछ सेकेंड रुक के मैं ये करी पत्ता इसमें डाल दूँगी। तेल अभी भी बहुत गर्म है तो करी पत्ता अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो ऐसे लास्ट में करी पत्ता डालने से इसका जो फ्रेश फ्लेवर है, वो बहुत अच्छे से आएगा। तो अभी इस तड़के को मैं ढोकले के ऊपर अच्छे से फैला दूँगी। बेसन की ढोकले की तरह इसमें पानी वगैरह डालना नहीं है, बस ये तड़के से ही इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। तो अभी मैं इसे काट लूँगी। आप चाहे तो अपने मनपसंद कोई भी शेप में इसे काट सकते हैं। और देखिए कितना ज़्यादा spongy बना है ये और एकदम परफेक्ट हलवाई की तरह जालीदार भी बना है। और जितना अच्छा ये आपको देखने में लग रहा है, टेस्ट इसका उससे भी बढ़िया है। तो दोस्तों, ये थोड़ा अलग नाश्ते की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। चलिए मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।